My dear students, interpretation means to find out the meanings of words laid down in statute. Legislature laws बनाती है और उनमें कुछ ना कुछ फ्लॉज जो हैं वो रह जाते हैं, because man is fallible और इससे गलती जो है वो हो जाती है और कहा जाता है कि गलती करना इंसान की सरिश्त में है। सबसे पहला जो प्रिंसिपल इंटरप्रिटेशन के लिए लगाया जाता है उसे हम ग्रामेटिकल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन कहते हैं। और इंटरप्रिटेशन जो करना है ये कोर्ट का काम है और कोर्ट पहला जो रूल इंटरप्रिटेशन के लिए लगाती है उसे ग्रामेटिकल रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन कहते हैं। अगर ग्रामेटिकल इंटरप्रिटेशन करते हुए कोर्ट के सामने एम्बिगुअस लैंग्वेज आ जाए, अनक्लियर लैंग्वेज आ जाए या इल्यूसिव लैंग्वेज आ जाए, तो फिर कोर्ट जो है वो लॉजिकल इंटरप्रिटेशन की तरफ बढ़ती है। अगर ग्रामेटिकल इंटरप्रिटेशन करते हुए कोर्ट के सामने कोई इनकंसिस्टेंसी स्टैट्यूट की लैंग्वेज में आ जाए तो फिर भी कोर्ट जो है वो लॉजिकल इंटरप्रिटेशन की तरफ बढ़ती है। तीसरी जो फैक्टर है वो है इनकम्प्लीटनेस ऑफ लॉ। अगर स्टैट्यूट की लैंग्वेज में इनकम्प्लीटनेस है तो फिर वहां पर जो course of action available court के लिए होता है वो लॉजिकल इंटरप्रिटेशन का कोर्स ऑफ एक्शन है। इसका मतलब यह हुआ कि जहां पर grammatical interpretation of law possible नहीं है वहां पर लॉजिकल इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ जो है वो की जाएगी। इस, इस रिगार्ड में, इस जिमन में Professor Alan Gray says logical interpretation calls for the comparison of the statutes with each other and with the whole system of law and with the consideration and circumstances in which the statute was passed. सबसे पहला जो लॉजिकल इंटरप्रिटेशन का रूल है उसे गोल्डन रूल कहते हैं कि जहां पर कोर्ट जो है फाइंड करती है कि स्टैट्यूट में कोई मिस्टेक है और जिसकी वजह से जो स्पिरिट है स्टैट्यूट बनाने के पीछे वो खराब हो रही है, तो फिर कोर्ट जो है गोल्डन रूल को फॉलो करते हुए स्टैट्यूट की स्पिरिट को बरकरार करने के लिए कुछ सेविंग क्लॉजेस जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवा देती है और को जो लॉ है उसकी जो इंटरप्रिटेशन है उसको कॉन्सोनेंट, नेचुरल और ऑब्वियस जो है वो बना देती है। The second rule is mischief rule. Mischief से मुराद है कोई रॉन्ग। अगर एक स्टैट्यूट जो है वो एक मिसचीफ को केटर करने के लिए, रोकने के लिए बना है, तो वो कोई किसी दूसरे मिसचीफ को रोकने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। ये रूल ये बताता है कि अगर कोर्ट इंटरप्रिटेशन कर रही है और इंटरप्रिटेशन करते हुए वो किसी और मिसचीफ को जो कि स्टैट्यूट में बताया नहीं गया रोकने की ज़िमन में इंटरप्रिटेशन करती है, तो ऐसी इंटरप्रिटेशन की इजाजत नहीं है। सिर्फ इंटरप्रिटेशन वो की जाएगी कि जो कि उस स्टैट्यूट के ज़िमन में आती है।